गुस्वामी दास्टी, तुलसी दास्टी महराज भासा अवद्द गर्दनू छा तरह इत्ती सुंदर रामचरित मानस को रचनागरनू वन्द पहला वानिक के वन्नू वैथा छा यदि हमी हरू दुई चार उड़ा कविता पनी लिख्यो हने सबैलाई सुनाओ दे छा कभी हरू को संग बड़ो कठीन उन्चरे यदि कभी को साथ आजोर दुई घंटा बसन भाये वने एत्ती कभी ता सुनना मिल चा एत्ती कभी ता सुनना पाइन चा कभी हरू ले आपुले रचनागरे को कभी ता घर परिवार लाई सुनाओ चा ची में किलाई सुनाओ चाना बाटों इंडे लाई कने रोकी रोकी कभी ता सुनाओ चाना बाबा गोश्वामी तुलसी दास्ती रामचरित मानस रचनागर नो बंदा पईला स्तर्व प्रथमने बनना चा ममा कभीता लिखने विवेक बुद्धी चैना मिलाई रोकुछ नो लाई कभीता विवेका एक नहीं मोरे कभीता विवेक नहीं मोरे सद्या कमा हो लिकी कागद कोरे सद्य कभीता विवेक आगद कोरे सद्या कि भीता विवेक नहीं मोरे सद्या मोरे विवेक लिवेक नहीं मोरे राम्जी को ये दिल कृपा भयो भने बुलना सब्सक्राइब बुलना सक्षा इनन नसकने ब्यक्ति पने परवत चन्न सक्षा इदे राम कृपा है दियो में विसे गारण राम्जी को कृपा हामी माथी आउस भरेरामेर भगवान को गताशुन देचुन मंगल भवन अमंगल हारी भगवान स्री रामजी मंगल को भवन उन्चा इसता भगवान स्री रामजी महराज को सुमिरन श्वयम संकर भगवान पनी दन्चा चौबिस गण्टा मंगल भवन अमंगल हारी मंगल भवन अमंगल हारी बांके भी हरी लाल को आज को आनंद को एक बार जोड से बोलो थोड़ा मस्ती में बोल दो ना मुस्कुरा करके बोलो ना जी ए मेरी आमा बोलो ना हजर हरो स्री राम कथा स्रगन पान गर्दे हुनंतियों राम कथा को रचना भगवान जन्कर ले गरनु भवयो नीज मानस मा राखनु भवयो तथ पस्ताथ बाबा गोस्वामी तुलसी दासिले भासा वत्त गरते हुनंच कभी तालिकते हुनांच बाबा प्रथुन रचना माने भन्नोंचा कि मा मा कभी तार लेखने बिवेच छाइना तरपनी मा गुरुदेव को कृपा ले लेखना गई रहे कुछ मै पुनिनी जगुरसना सुनी कथासो सुकराखे समझी नहीं तसिवाल पना तब अति रहे ओ अचे आज स्री बाबा पुष्वामी जी बंदेवनोंचा मै ले गुरुदेव को मुख बाटा सुकराखे त्यानी बराहा छित्रमा स्री राम कथा सुनी तरपनी मलाई समझ मा आईना मै ले बुजी ना पभक पनी गुरुदेव ले बार पार हैयो कथालाई स्रवन पान गर्य राहनमाई यदी हजूर साने ओननोंचा हजूर को सनमख गुरुले सुनदर बाड़ी उननँँख हजूलाई इवटापनी पुरा हजूले बुझन मतब भाई को चेना तर अपने बार बार बुजाओने कोशिस गरीव भने एकने एक बार समझ माँ अवस्त्याओं चाओ तिस पची बाबा लिखना चाओ तदपी कही बुरं बार ही बारा समुझी परी कच्छु मती अनुसारा समुझी परी मती अनुसारा समुझी परी कच्छु मती अनुसारा जती ब्यक्ति गो बुद्धी उंच तेती नहीं समझ माँ चाओ ये रामचरित मानस को चवपाई अबदी भासा माशा महराज जती मेरो बुद्धी थियो तिती मेले समझे रो जती समझे तसले बुझाओने कोशिश गरे भासा वद्ध करभी में सोई तसले मेले भासा वद्ध करने कोशिश गरे अचा राम चरित माना सेती ब्रिहत छा भुश्वामी जी वन्नुंच जती समझे तेती ले मा लेग देई छो तेपनी अजुर अले ध्यान देर सुननो ला राम कथा ले की गर्छा तो भंदा हमरो अज्यान लाइनास कर्छा राम कथा स्रवण करना ले रिदय को व्यथा समाथ तो हुझा एक बार जोड से बोलो राम कथा सुनना ले रिदय को व्यथा समाथ तो हुझा रईयो कथा को रचना कहले भूयो संबत सो रहा सै एक तीसा नौमी भौम बार मधुमासा नौमी तिथी मधुमास पुनीता सुकल पक्ष अभिजीता हरी प्रीता भगवान रामजी को जनम जुन तिथी मा जुन समय मा भयको तेई तिथी मा अयोध्या पुरी मा श्री रामचरित मानस भगवान को रचना मयो प्राकट्टे मयो अर्था रामचरित मानस को इस्ताधारण पुस्त कहीन महराज साख्यात मगवान राम को ने रूप हो अबद पुरी मां राम चरेता मानस को मानस जी प्रकासे तो दियो मनिंच राम जी को जन्मु सब को दिन मां अयोध्या पुरी मां समस्त तिर्था आउंचन रे यदि हजुर अयोध्या पुरी हजुर अयोध्या जानु भय को छा चा कि चाई ना आतो ड़ा उनुस्ता यदि हजुर अयोध्या पुरी जानु भय को छा भने हजुर नहीं थावला वहा को महीमा राम जनम को दिनमा शहित्र नभमी श्री राम जी को जन्मों सबको दिनमा समस्त तिर्थ आयोध्या धाम्मा उजन्दे रत्य ही दिन राम चरित मानस भगवान को प्राकट्टे भाई जेही दिन रामा जन्मा शुरुति गाम ही जुन दिन शुरुति ले बेद ले राम जी को जन्मों सबको प्याख्या गरेको छा तेही दिन पीरत सकाला तहां चली आवही तियो दिन समस्त तिर्थ हरू राम जी को जन्मा स्थान अयोध्या मा आउँँछा यदि हजुर अरूर राम जनम को दिनमा अयोध्या जानों भयो भने समस्त तिर्थ यात्रागरे को फल प्राप्ता हुचा प्यार से बुलो रग्योत पावन ग्रंथ को नाम के हो राम चरीत मानस एही नामा राम चरीत मानस एही नामा सुना तस्रबन पाई या बिस्रामा राम जी को यो पावन चरित रको नाम हो श्री राम चरित मानस यू कथालाई हजुर अले सुनु भय बने बिस्राम भाईंच अचा बिस्राम को अर्थ अजुर अले बुझनु भयो बिस्राम भने को थाचा के छाई ना ए आमा बोल्लू ना बिश्राम को अर्थत्यों हुई ना बोजन गरेर चार घंटा सुतनो लाई बिश्राम बनदईनन तो तो आराम हो जुन भक्त रामजी को नाम माँ डुबेर युँ नाम को भजन किर्थन गर्शन तेसराई मात्र बिश्राम प्राप्त होंच यह बिश्राम कस लाई मिलियो भगवान संकर लाई मिलियो भगवान संकर 24 गंटा राम जी को नाम लाई पान गनुँँँच बोले नाथ ले कंठ मा बिश्राम लाई धारण गनुँँँँच रिदे मा राम लाई धारण गनुँँँच रबोले नाथ लाई जब बिश्रा र राम लाई वहांले धारण गन्वे तो वहांलाई विश्राम प्राप्त भायों क्यार से बोलू ना रश्री राम चरित मानस को चार उटा घाट को बरना शरनागती घाट अरको घाट कर्म कांड घाट तेश्रो नमरमा यान घाट चौथो नमरमा भक्ती घाट जस्तो एवटा सरोवर को चार उटा घाट हुँचा तिस्ते राम चरित मानस सरोवर हो हारा सिंदु हो सागर हो यह राम चरित मानस रुपी सरोवरमा चार उटा घाट हुँचा सरनागती घाट करमकांड घाट भक्ती घाट र ज्यान घाट सरनागती घाट मां बसेर बाबा गोस्वामि तुलसी दासी कथा सुनाओ दे अनुँछ र कर्मकंड घाट मा बसे र याग्य वलकेजी महराज प्रयाग राज को धर्ति मा भरतवाज जिलाई कथा सुनाओ दे अनंच र तत्पस्चात ज्यान घाट मा बसे र भगवान भूत भावन भुले नाथ मा भवानी गवरी लाई पारवती लाई कथा स्रबन पान गराओ दे अनंच स्थान चरा कैलास परवल तत्पस्चात भक्ती घाट मा बसे र काग भुशंड जी महराज काग भुशंड लाई चिन्नों वहिको छाँ काग भुशंड जी महराज कववा महराज हुनच कववा, कववा को रूप मा पनी भ्रगवान को भक्ति गरे वे युँ पात्र का वहने प्राप्त में। का भुसंडी जे महराज भक्ति घाट मा बसे रहू। गरोड जे महराज लाई कथा सुनाओ देनुच स्थांच नीलगिरी परू। चार घाट मा चारे योटा बक्ता कथा गाउनलाई कथा धनलाई प्रारंबगनोंच राम कथा को महिमालाई सुन्दर रोप मा काईयो परणनगरियो। यद्धिश्टी राम कथा वनिंच जसले स्ट्रबन पानगर्च उसको जीवन को संकट ना समच। एक बार जब प्रयाग राज को धर्ती मा श्री याक्यवलकेजी महराज लाई भरत द्वाजी महराज ले प्रस्ण करनाँच। सुन्दर रोप दिभ्य स्री राम कथा बनिंच अजुले सुन्द वैकोला प्रयाग राज मा कुम्ब मेला लाक्षा। प्रयाग राज मा भरत द्वाजी महराज को अश्रम चुले स्नानगर्न को लागे समस्त साधू संत महापुरुशरू आउन भैकोच। भरत द्वाजी महराज ले प्रणाम गर्दे सवे जाना अपनु अपनु स्थान जादेच। यहाँ बाबा गो स्वामी जी अकी सुन्दर चोपाई लेखना जी। एक बार भरी मकर नहाए। भरत द्वाजी महराज लेया के वलकी जिलाई की प्रश्ना गर्नु है। नाथ एक संसों बड़ा मोरे मेरो दिलमा यह का ब्लब जोग। संका स्का स्का यह का गंबीर सवाल। यदी हमें ले सरल कुई यह उने सरल रॉन्सा रभ गहिरायमा सचे हूने गंबीर सवालका। सवाल क्यों हूँ। रा म क sworn क्रभू ऊचव दोही। अलैऌ मे प्रभू दोही। कहिया कुझाई पे पादी धी मोहे भरत्वार जी महाराज ले याज्य वलके जिलाई प्रस्ण गर्नों भयो यहां मानस मां बाबा गोस्ट्वामी जिले याज्य वलके लाई जाग वलिक होने रलिखनों भयो किनकी कलियू का प्राणी नाम बिगार्न को लागी एकदमाई सिपालू छंडरे कलियू का प्राणी हरो अर्गा को नाम बिगार्न लाई एकदमे सिपालू छंडरे कासे को नाम यादी सुरेश वह वने तेला बिगार्न के वने चाँ? सुरेश थे हैना? कासे को नाम के वह वने? तेसलाई बिगार्न रही बोलाई चाँ? अचा मांचे को अगारी तो भीगार्न दे ना तर पीठ पछाडी? दुर्गा नाम कसे को भायवने दुर्गे? सिता नाम कसे को भायवने सित्रे? यो प्रायस अभेले गर्षा तो याज्यवल्क्य बोलनलाई कठीन उला पने पईले बावाले गुष्वामी जिले जाग बलीक मुनि पर्म पिबेकी, जाग बलीक बनलाई कठीन पनि उतेना यहोटा दिंप्य सवाल प्रस्ण गर्न हयो भरत्वा जिले याज्यवल्के जिलाई कफ्तो सवाल राम कवन प्रभू पूछा हुट तो ही राम जी को हुनुँच अचा अजुर अलाय सुने रबड़ आसरे लागे बोला राम को हुट या के वलके जी वनुँच अजुले राम लाय चिन्द हुट राम को हुट जसले जसको चरीत्र पुरा संसार मा विद्यमान चा तक पशाथ एक राम त्योपनी उनुच जो नारी को बिरहमा बनमा घुंदे उनुच बनमा रूदे इन्द हुट चा र एक राम ले राबड लाय मारनु भाय को चा राबड लाय मारने राम दसरत का पुत्र राम नारी को बिरहमा रुने राम ये थीनोटा राम एउते राम हुँ र ब्रह्मा तक्त्व राम पने एउते ही हो कि अलगा रहो बने र प्रस्णगर न हुए अगई यहाँ पर याग्यवल के झी बने रहो प्रस्णगर ना वरतवाजी को यो दिब्बे सवाल लाई सुने रयाग्यवलके जी मुस्कुराउनों भयो जाग बलीक बोले मुस्काई मुस्कुराई रभंदे होनोंच हजुर को यो चतुराई हो हजुर चतुराई कर दे होनोंच चतुराई कौरत के हो अरुलाई ठगनुने चतुराई हैन महराज हामिलाई फाइदा हुने विशय बस्तो ज्यान रुपी तक्तो प्रकट गराउने सामर्थ येजी हजुर वित्र छा बने संसार को सवी वन्दा ठुलो चतुर वेक्ती हजुरु नुच बोलू ना ए आमा बोलू ना अब भरत गवाज लाई याग्यवल के जीवन दे उनुच राम भगत तुमा मना क्रमा बानी राम भगत तुमा मना क्रमा बानी हजुर मन करम बचनले स्री राम जी को भगत हुरु चतुराई तुम्हारी में जानी हजुर को चतुराई में जानी सकें हजुर को भीत्र संका हुईना भगवान राम जी को कथा सुनने इक्षा प्रकटवाई को च राम कथा मा हजुर डुबन चान अंच तक पस्चाथ यहाँ स्री याक्यवल के जिले कथालाई लीरा दंट कारण ने बनमा पूनमाई एक बार एक बार त्रेता जुग माही जब एक बार त्रेता जुग माही राम चरित मानसमा जब सम्हाँ एक बार सब्त आये को चाई के न कई नया घटना वैको चाई एक बार त्रेता जुग माही राम कथा अधी धेरे मारमिक्षा ते वर पे हिसावले तेसी भावले जुन्नो लाई प्यार से बोलो मस्ती में बोलो ना त्रेता जुग मां संभू गये कुम्भज रिशी पाही कुम्भज अर्थात अगस्त्य मुनी कुम्भज अर्थ हो घड़ा घड़ा बाट प्रकट भयको नाले वहांको नाम कुम्भज पनी भयो कुम्भज रिशी को आश्रम मा भगवान सतीलाई लेर महेश भगवान भोले नाथ जानू भयो तर त्यागई सके पची माता सतीलाई भगवान को कथामा बिश्ट्वासे लागे ना भ्रम भयो तत पस्ताथ भगवान स्री भूत भावन भूले नाथ ले पावन कथालाई धाव संग स्रवन पांगन भयो जयो राम कथा जब सम्म भाव हो देना तब सम्म स्रवन पान गर्मे सके देना अंहोस के समय बजन में नाचूंग मतुतापनी लेख भूले बाबा मेर दुखा कष्ट मिटाई देऊ दुगने लावन पार लगाई दो मतान नाचूंग दुबनला क्यों लूका मेरो पार लगए देओ बोल्वे पापवा मेरो दुखार द्रश्न परकेदे दुबनला क्यों लूका मेरो लूका लगए देओ